हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में 36 साइज़ का बैक नेक डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो ये मेरा मेन फैब्रिक है और ये अस्तर का कपड़ा है। कटिंग करने के लिए सबसे पहले हमने अस्तर के कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करके रख लेना है। कपड़े के बंद भाग को अपनी तरफ रखना है। मैं यहाँ पर छत्तीस साइज़ का डीप नेक पर बैक पार्ट का कटिंग कर रही हूँ। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग मेजरमेंट लीजिएगा। तो सबसे पहले एक लाइन ड्रॉ करके नीचे से कपड़े को हमने सीधा कर लेना है और टोटल लंबाई लेनी है। टोटल लेंथ मैं रख रही हूँ साढ़े चौदह इंच, साढ़े तेरह लेंथ मुझे इसकी तैयार रखनी है। डीप नेक के अकॉर्डिंग शोल्डर का मेजरमेंट रखा है मैंने साढ़े पाँच इंच छत्तीस साइज़ के लिए और आर्म होल लिए है पौना छः इंच। इस तरीके से शोल्डर एंड आर्म होल की मार्किंग यहाँ पर कर लेंगे। अब चेस्ट का चौथा भाग लेंगे नौ इंच और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखा है मार्जिन के लिए। मार्जिन आप अपने ब्लाउज़ में चाहें तो दो इंच का भी ले सकते हैं। आधा इंच बाहर की तरफ लेते हुए मार्क करेंगे। कमर का मेजरमेंट लेना है। कमर है तीस इंच, उसका चौथा भाग लेंगे साढ़े सात इंच। डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और एक इंच एक्स्ट्रा और लिया है कमर की प्लेट्स के लिए। मार्किंग मैंने यहाँ पर पूरा कर लिया है। आर्म होल की गोलाई भी दे दी है। अब हमें इसका कटिंग करना है। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पर इसे कट कर लेंगे। अस्तर के कपड़े पे कटिंग करने के बाद इसे मैंने मेन कपड़े पर रख कर भी कट कर लिया है। और अब ले रही हूँ मैं गले का मेजरमेंट। गले की जो विड्थ है वो रखी है मैंने यहाँ पर ढाई इंच की, two point five inch. Neck width लेंगे ढाई इंच। गले की जो लंबाई है वो आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा करके ले सकते हैं। मैंने रखी है यहाँ पर पौना नौ इंच और नीचे से नेक विड्थ लिया है तीन इंच। इस तरीके से यहाँ पर एक चौकोर बॉक्स जैसा शेप हमने बना लेना है। और इसके बाद मैं सिंपल यहाँ पर ये वाला नेक ड्रॉ कर रही हूँ। आप चाहें तो राउंड नेक भी बना सकते हैं या पान गला भी बना सकते हैं, पंचकोनी गला भी बना सकते हैं। तो ऊपर का जो शेप है वो आप अपने अकॉर्डिंग दीजिएगा और नीचे का जो पार्ट है 1.5 इंच पे यहाँ पर मैंने मार्क किया है और इस तरीके से यहाँ पर भी शेप दे देना है। गले के यहाँ से मैंने इस तरीके से शेप दे दिया है। नीचे की तरफ 1.75 इंच पे मार्क मार्किंग करनी है और इस शेप को इस तरीके से मिला देना है। यहाँ पर हमने इसे मिला दिया है और इसे यहाँ से भी शेप दे देंगे। और इसे मैं आपको बिना पेपर पेस्टिंग के ही स्टिचिंग करना बताऊंगी, फिनिशिंग के साथ कैसे आप कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। गले की कटिंग देखिए मैंने यहाँ पर इस तरीके से कर ली है और जो नीचे का डिज़ाइन है इसे भी हमने कट कर लेना है।
ये देखिए, पहले हम पिन लगा लेंगे, उसके बाद इसे कट करेंगे। ज़्यादा ब्रॉड में कटिंग नहीं करनी है, नहीं तो नेक हमारा एकदम फैल जाता है। लाइन के अंदर ही इसे कट करना है। कटिंग मेरी पूरी हो गई है यहाँ पर, ये देखिए। कटिंग पूरी करने के बाद अब हमने करना है इसका स्टिचिंग। तो नीचे मैंने मेन कपड़े को सीधा करके रखा है और अस्तर के कपड़े को इसके ऊपर रख लेंगे। दोनों तरफ से पिन लगाकर इसे पहले हम अटैच कर देंगे, इसके बाद ही सिलाई लगाएंगे। पिन मैंने यहाँ पर लगा ली है, इसके बाद मैं सिलाई लगा रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए एक पैर का मार्जिन लेते हुए हमने सिलाई लगानी है फिनिशिंग के साथ। सबसे पहले मैं यहाँ पर नीचे वाला नेक बना रही हूँ। ऊपर का जो नेक है वो कपड़े के साथ मैं अलग से आपको बनाना बताऊंगी। तो पहले हमने नीचे की तरफ सिलाई लगा देनी है और इसके बाद ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे कट करके निकाल देना है। कपड़े के एक्स्ट्रा पार्ट को कट कर देंगे और चारों कॉर्नर पे पहले हम अच्छे से कट लगाएंगे, फिर पूरे डिज़ाइन पे कट लगाएंगे और इसे पलट के सीधा कर लेंगे। अभी हमने बस इतना ही पार्ट स्टिचिंग करना है और इसे पलट के सीधा कर लेना है। हाथों के साथ अच्छे से कपड़े को बाहर की तरफ निकाल लेना है। आप चाहें तो यहाँ पर प्रेस भी कर सकते हैं। ये देखिए, अब मैं यहाँ पर सिलाई लगा रही हूँ। तो अच्छे से नेक को बैठाते हुए अस्तर वाला जो कपड़ा है वो बाहर की तरफ नहीं दिखना चाहिए। फिनिशिंग के साथ यहाँ पर सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लेंगे। ये देखिए, मैंने यहाँ पर अच्छे से सिलाई लगा दी है। अब मैं सिलाई लगा रही हूँ गले के ऊपर। ये देखिए, गले पर भी हमने सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लेना है और बाहर की तरफ से सिलाई लगाएंगे। बाहर वाली सिलाई लगाते समय हाथ से कपड़े को अच्छे से फिनिशिंग देते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे कट करके निकाल देना है। बाहर की तरफ से भी एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देंगे।
कपड़े के एक्स्ट्रा पार्ट को मैंने कटिंग कर दिया है। अब मैंने लिया है एक न्यूज़पेपर। न्यूज़पेपर को नीचे की तरफ रखेंगे और डिज़ाइन को ऊपर की तरफ रखते हुए यहाँ पर हमने पेन से मार्किंग कर लेना है। तो देखिए इस तरीके से यहाँ पर हम मार्क कर लेंगे। डिज़ाइन के हिसाब से मैंने मार्किंग कर दिया है और पेपर के बराबर से इसे कट कर लेंगे। बाहर की तरफ से पेपर को थोड़ा बढ़ाते हुए कट कर लेना है। इसके बाद देखिए एक कपड़ा लिया है, इसकी चौड़ाई रखी है मैंने यहाँ पर साढ़े तीन इंच की, थ्री पॉइंट फाइव इंच इसकी विड्थ है और इस पट्टी को हमें सिल लेना है। कपड़ा सीधे में ही मैंने कटिंग किया है। इसी के साथ मैं एक पट्टी यहाँ पर और तैयार कर रही हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर दो पट्टियाँ तैयार कर ली है, दोनों हमें डिज़ाइन में यूज़ करना है और इस पट्टी को पलट के सीधा कर लेना है। तो कोई भी नोक वाली चीज़ से आप इसे पलट के सीधा कर लें, चाहे तो इस पर प्रेस भी लगा सकते हैं या फिर आप इस तरीके से हाथ से इसे अच्छे से फिनिशिंग दे दें। इसका जो मार्जिन है वो हम बीच में रख लेंगे ताकि वो दिखे ना। और जो दूसरी वाली पट्टी है इसे भी मैं पलट के सीधा कर रही हूँ, इसे भी अच्छे से हाथों से फिनिशिंग दे देंगे। अब इसके पैटर्न कट करने हैं और एक पट्टी भी बनानी है। तो ये वाली पट्टी ली है मैंने, इसकी जो विड्थ है वो डेढ़ इंच की है, वन पॉइंट फाइव इंच, और सीधी में ही कटिंग करनी है। पट्टी को आपको कर लेना है डबल फोल्ड। डबल फोल्ड करने के बाद इसके छोटे-छोटे पीसेस आपको कट कर लेने हैं। वन पॉइंट फाइव इंच की विड्थ लेंथ में आप इसे कट कर लें और ये जो हमारा पेपर वाला पैटर्न है इसके बराबर से आपको ये सभी पट्टियाँ कट कर लेनी है। पट्टियाँ कट करने के बाद आपको इसे बो का लुक देना है। तो देखिए इस तरीके से सेंटर से इसे पकड़ते हुए आपको यहाँ पर इस तरीके से स्टिच करना है। सभी पैटर्न को इसी तरीके से सिल लेंगे सेंटर में सिलाई लगाते हुए। मैंने यहाँ पर सिलाई लगाई है, आप चाहें तो सुई धागे से भी कर सकते हैं। अब जो पट्टी हमने तैयार की हुई थी, पट्टी को बिल्कुल आपको सेंटर में रख लेना है और अच्छे से किनारे के सिलाई लगानी है। एक एक करके सभी पैटर्न्स हमने तैयार कर लेना है इसी तरीके से और पूरा ये जो डिज़ाइन है पेपर पे वो पूरा इन पट्टियों से कवर हो जाना चाहिए। इस तरीके से इसे तैयार करेंगे।
ये देखिए, मैंने यहाँ पर सभी पैटर्न तैयार कर लिए हैं और एक एक करके इसे गले के ऊपर हमने अटैच कर देना है। ये देखिए, बहुत ही सुंदर और सिंपल इजी नेक डिज़ाइन है ये। बिना पेपर पेस्टिंग के और कम समय में आप अपने ब्लाउज़ के लिए इसे तैयार कर सकते हैं। पहनने के बाद इसका जो लुक है वो बहुत ही डिज़ाइनर दिखेगा, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए, मैंने यहाँ पर एक एक करके सभी पैटर्न्स को अटैच कर दिया है। लाइन के ऊपर जो ऊपर और नीचे की तरफ हमने लाइन मार्किंग किया है उसी के ऊपर सिलाई चलानी है और इस तरफ से भी सिलाई लगा लेंगे पट्टियों को सेट करते हुए। तो ये जो बो हमने बनाए हैं वो आप चाहें तो कॉन्ट्रास्ट कलर में भी ले सकते हैं, अगर आपके पास फैब्रिक नहीं होता है तो आप दूसरे कलर का फैब्रिक भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर पैटर्न को मैंने बना लिया है और इसे नीचे की तरफ रखेंगे, पिन के साथ इसे अच्छे से कवर कर लेंगे ताकि स्टिचिंग करते समय जो पैटर्न है वो हमारा इधर उधर ना हो। बराबर से मैंने पेपर के ऊपर पिन लगा दी है। अब मैं यहाँ पर सिलाई लगा रही हूँ। तो मैंने इस नेक को बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया है। अगर आप इसे फैंसी लुक देना चाहें तो इसके ऊपर लेस अटैच कर सकते हैं। ये देखिए, मैंने यहाँ पर सिलाई लगाकर इस पैटर्न को अच्छे से अटैच कर दिया है। कॉर्नर्स पे सिलाई आप पक्की कर लें और छोटे टाके से सिलाई लगाएं। तो जो नीचे वाला नेक है हमारा वो बन करके तैयार हो गया है। इसका जो पेपर है वो निकाल देंगे और दोनों तरफ से थोड़ा-थोड़ा कपड़ा कट कर देंगे। जो बो हमने अटैच किए हैं इनका जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो हम कट करके निकाल देंगे। तो इस तरीके से फैब्रिक को हमें फिनिशिंग के साथ यहाँ पर कट कर देना है। पेपर को मैंने निकाल दिया है। अब हमें ऊपर वाला नेक तैयार करना है। अच्छे से आप इसे हाथों से फिनिशिंग दे दें गले को और जो भी धागे निकल रहे हैं इन्हें कट करके निकाल दीजिएगा। ऊपर वाला गला बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कपड़े का यूज़ किया है। आप चाहें तो पेपर पेस्टिंग भी लगा सकते हैं और अगर आपके पास कपड़ा नहीं होता है तो आप क्रॉस पट्टी से भी बना सकते हैं। जैसे कि मैं आपको आगे का नेक बनाना बताती हूँ क्रॉस पट्टी से, उसी तरीके से आप पीछे का गला भी बना सकते हैं। तो देखिए, मैंने यहाँ पर एक कपड़ा लिया है, जैसे कि हम पेपर पेस्टिंग के लिए एक्स्ट्रा फैब्रिक लेते हैं उसी तरीके से लेना है आपको। इसे नीचे की तरफ रख लेना है और दोनों तरफ से पिन लगाकर इसे अटैच कर देना है ताकि कपड़ा अच्छे से नीचे की तरफ सेट रहे। इसके बाद आपको मशीन के छोटे टाके से एक पैर का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा देनी है। तो इस गले में वैसी ही फिनिशिंग आएगी जैसे कि आपके जब हम पेपर पेस्टिंग से बनाते हैं उसी तरीके से इस गले में भी फिनिशिंग आएगी।
तो देखिए मैंने यहाँ पर कपड़े को अटैच कर दिया है, सिलाई यहाँ पर लगा दी है एक पैर का मार्जिन लेते हुए छोटे टाके से। उसके बाद कॉर्नर्स पे और पूरे नेक पे अच्छे से छोटे छोटे कट लगा देने हैं। कट लगाने से गला अच्छे से फोल्ड हो जाता है। अब कटिंग करने के लिए आप चाहें तो चौक से इस तरीके का मार्किंग कर सकते हैं और गले के शेप के अकॉर्डिंग कपड़े को कट कर दीजिएगा। इस कपड़े को बाद में आपको ब्लाउज़ को तैयार करने के बाद तुरपाई करनी होती है हाथ से। सुई धागे की मदद से आप इस पर तुरपाई कर दीजिएगा। अब मैं यहाँ पर इसे फिनिशिंग से फोल्ड कर रही हूँ। तो जो कहाँ जहाँ पर हमने कपड़े को कट किया था उसे आपको एक सिंगल फोल्ड कर देना है अंदर की तरफ। ये देखिए मैंने यहाँ पर कपड़े को फोल्ड कर दिया है। इसके बाद हमने एक सिलाई कपड़े को इस तरफ रखते हुए कपड़े के ऊपर लगा देनी है। ये सिलाई हमने अस्तर वाले कपड़े पर लगानी है। अब देखिए नेक को अंदर की तरफ फोल्ड कर लेना है। जो गला पट्टी हमने लगाई है पट्टी को अंदर की तरफ करते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे यहाँ पर फिनिशिंग से। सिलाई लगाकर मैंने इसे पूरा कर लिया है। ये देखिए अब मैं यहाँ पर नीचे कमर में प्लेट्स और नीचे की तरफ कमर पट्टी लगा रही हूँ। तो सेंटर से करेंगे कपड़े को फोल्ड और एक छोटा कट लगाएंगे। फिर सेंटर से थोड़ी दूरी पे कपड़े को फोल्ड करके चार इंच की लंबाई में हमने प्लेट्स लगानी है। दोनों ही तरफ देखिए कमर में प्लेट्स मैंने अटैच कर दी हैं। अब मैं नीचे की तरफ कमर पट्टी अटैच कर रही हूँ। तो नीचे से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए कमर पट्टी लगाएंगे और पट्टी को एक तरफ से फोल्ड कर लेंगे। अब इसे अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए एक सिलाई हमने ऊपर से फिनिशिंग से लगा लेनी है। तो देखिए इसी के साथ मेरा ये नेक डिज़ाइन बनके तैयार हो गया है। आपको आज का मेरा ये डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।